तो दोस्तों जैसे कि आपने थंबनेल में देखा है, आपको light bill जो है ना वो जनरेट करने के लिए data entry का काम करना है। जिस तरीके के आप मेरे हाथ में देख रहे हैं light bill, उसी तरीके का आपके घर में भी light bill आता है, बराबर। अब ये जनरेट करने के लिए आपको data entry सबसे फर्स्ट करना होता है, तभी जाके आपके light bill जो है वो जनरेट होते हैं और फिर आपके घर में आके उनको आप वो पे करते हो, बराबर। अब इसी तरीके का काम आपको यहाँ पे एक इंटरनेशनल कंपनी जो है ना वो प्रोवाइड कर रही है, जहाँ पर आपको इनवॉइस सपोर्ट स्पेशलिस्ट का रोल जो है ना वो निभाना है, जिसमें सबसे फर्स्ट आपको यहाँ पे data entry का काम जो है ना वो करना होता है, जिससे कि light bill जनरेट हो सके। और इसमें कोई भी इश्यूज है तो उनको भी आपको रिजॉल्व करना होता है। तो आपका काम यहाँ पे सिंपल यही रहेगा data entry का। और data entry करते वक्त कोई भी अगर आपको इश्यूज आते हैं और data entry करने के बाद आपके कोई भी इश्यूज है, एरर्स है, तो उनको आपको यहाँ पे क्लेरिफाई करना है, चेक करना है और रिजॉल्व करके वो सही से अपडेट कर देना होता है, ठीक है। ये काम आपका पूरा रहेगा और ये काम सारा का सारा आपको work from home में करना है, मतलब कि आप कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर फ्रेशर हो तो भी आप एलिजिबल है इस जॉब के ऊपर अप्लाई करने के लिए। आपने सिर्फ 12th पास किया है ना तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए। वो किस तरीके से आज के इस वीडियो में सारी चीज़ें जो है ना इस जॉब के बारे में मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। पूरी स्टेप बाय स्टेप वीडियो रहेगी, कैसे आपको यहाँ पे जॉब के ऊपर अप्लाई करना है, कैसे आपको यहाँ पे जॉब अवेलेबल होने वाली है, इस जॉब के बेनिफिट्स क्या होने वाले हैं, सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में रहेगी। तो वीडियो में जरूर बने रहिए, ठीक है। अगर आपको एक work from home permanent job की जरूरत है तो ये सबसे बेस्ट जॉब जो है ना वो होने वाली है, जहाँ पर आपको सिंपली data entry का काम करके यहाँ पे जो है ना 25 से 30,000 की सैलरी जो है मिलने वाली है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी तरीके आज के इस वीडियो को शुरू कर देता हूँ। जिन लोगों की इस जॉब में इंटरेस्ट है वीडियो में जरूर बने रहिए।
नमस्कार दोस्तों, जॉब्स विद गौरेश में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मैं आप सभी के लिए work from home job, part time jobs, government jobs के ऊपर वीडियो हमेशा बनाते ही रहता हूं। आज की इस वीडियो में जो भी जॉब की डिटेल है सारी डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएगी स्टेप बाय स्टेप, तो वीडियो में जरूर बने रहिए। और वीडियो पसंद आएगा तो एक लाइक भी जरूर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए।
अब आज की जो जॉब होने वाली है वो इनवॉइस सपोर्ट स्पेशलिस्ट का आपका जॉब रोल रहने वाला है, जहां पर आपको फुल टाइम में काम करना है, मतलब कि एक परमानेंट जॉब है, रिमोट work from home रहने वाली है, ठीक है। आप यहाँ पे पढ़ सकते हो फुल टाइम इंडिया रिमोट, ठीक है। अब देखिए दोस्तों इस जॉब में आपको सिंपली सब मीटर बिलिंग डिपार्टमेंट में यहाँ पे काम करना होता है, ऑपरेशंस मैनेजर्स को आपको यहाँ पे रिपोर्ट करना होता है, ठीक है। और यहाँ पे एक्सपीरियंस बताया गया है 1 से 3 साल का एक्सपीरियंस। ये उन लोगों के लिए जिनका क्वालिफिकेशन बिल्कुल भी नहीं है, जिनके पास सिर्फ एक्सपीरियंस है बिलिंग डिपार्टमेंट में काम करने का। और अगर आपके पास 12th पास है, क्वालिफिकेशन आपका है, तो आप यहाँ पे फ्रेशर भी हो ना तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए, ठीक है। मंडे टू फ्राइडे आपको यहाँ पे काम करना है, क्योंकि आपका जो काम रहने वाला है वो इंटरनेशनल लेवल का रहने वाला है। तो आपको यहाँ पे देखिए दोस्तों, आप काम यहाँ पे work from home इंडिया से ही करेंगे, आपके क्लाइंट्स जो है ना वो इंटरनेशनल वाले रहने वाले हैं। ये जो कंपनी है इसका नाम है जीनिया, जो कि इसका हेड ऑफिस है ना वो अहमदाबाद में है, गुजरात में है, ठीक है। तो जॉब ओवरव्यू में देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पे अपना जो जॉब ओवरव्यू है, मतलब आपका जो काम है वो पूरा यहाँ पे ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज में एक्सप्लेन किया गया है। यहाँ पे जॉब ओवरव्यू दिया गया है। The invoice support specialist assist the sub meter billing department by helping to ensure high level customer support through Ensuring accuracy, completeness, timely entry and validation of data in various business systems, ठीक है। तो यहाँ पे आपको data entry करना है और जो भी एरर्स है उनको रिजॉल्व करना होता है, ठीक है। यहाँ पे पूरा ड्यूटीज़ आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है, जो कि मैं आपको यहाँ पे सरल भाषा में हिंदी में समझा दूंगा। देखिए यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो आप एक एक पॉइंट यहाँ पे समझ लेंगे ना तो आपको यहाँ पे आसानी रहेगी इस जॉब को समझने में। फिर आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन मतलब क्या है आपका रिक्वायरमेंट, वो मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले आप यहाँ पे देख लीजिए कि आपको यहाँ पे काम क्या करना है। बहुत ही आसान काम रहने वाला है। देखिए, accurately entered meter reading and billing information, तो आपको यहाँ पे जो data entry का काम जो है ना वो एक्यूरेटली करना है। मीटर का जो रीडिंग रहेगा, बिलिंग इन्फॉर्मेशन जो रहेगा, आपको यहाँ पे पूरा फॉर्मेट दिया जाएगा जिसमें आपको फिल करना होता है, मतलब कि एक फॉर्म फिलिंग की तरह ही आपका यह काम रहने वाला है, ठीक है। Accurately entered main utility information, मतलब कि कितना यूनिट उसने यूज़ किया हुआ है वो आपको यहाँ पे डालना है। And other billing and uses information, और अदर जो यूजेस इन्फॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पे डालना है। Into a variety of reports और formats, into a variety of reports and formats का मतलब क्या है, आपको यहाँ पे फॉर्मेट जो है ना ऑलरेडी दिए जाएंगे जिनमें आपको ये डेटा जो है ना वो एंटर करना होता है, ठीक है। Communicate to customers and invoice specialist regarding abnormalities, मतलब कि कोई इशू है बिल में तो आपको यहाँ पे कम्युनिकेट करना पड़ सकता है कस्टमर के साथ या फिर इनवॉइस स्पेशलिस्ट जो है ना उसके साथ। Create Excel and PDF files of reports and invoices, तो जो भी आप यहाँ पे काम करोगे उसके रिपोर्ट जो है ना आपको जनरेट करने हैं, सिंपली सेव करके रिपोर्ट जनरेट कर देना है। Upload files of tenant charges, तो जो भी फाइल्स है उनको अपलोड भी करने का आपको यहाँ पे काम करना पड़ सकता है। Track stage of assignments in Microsoft Planner, आपको यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट प्लानर जो है ना वो यूज करना है। Screen and respond to customer calls coming in regarding submeter billing inquiries, तो कोई कस्टमर की इंक्वायरीज है तो उसके रिलेटेड आपको यहाँ पे कॉल आ सकते हैं, उनके इश्यूज को रिजॉल्व करना होता है आपको यहाँ पे। Provide courteous and helpful direction for clients to the party that they need to speak with, ठीक है। अब देखिए तो कोई इशू है आप यहाँ पे वो हैंडल नहीं कर पा रहे हो तो आपको यहाँ पे एक प्रायर पर्सन जो रहेगा जिसको इसके बारे में सारी जानकारी रहेगी ना, उनको वो कॉल को रिडायरेक्ट करना है, मतलब क्लाइंट को रिडायरेक्ट कर देना है उस बंदे से जिसको इसके बारे में सारी जानकारी रहेगी। तो ये तो नॉर्मल चीज़ है जो आप यहाँ पे काम करोगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ट्रेनिंग जो है ना वो प्रोवाइड किया जाएगा जिससे कि आप यहाँ पे काम कर सको। और फिर देखें दोस्तों यहाँ पे ये भी बोला गया है provide training to entry level team members as needed. अब यहाँ पे जब आप सीनियर हो जाओगे तो जो भी नया ज्वाइनिंग रहेगा ना उसको आप यहाँ पे ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करोगे किस तरीके यहाँ पे काम होता है, ठीक है। तो आपको भी जब आप यहाँ पे नए ज्वाइन होंगे ना तो आपको वो सारी इन्फॉर्मेशन जो है ऑलरेडी दे देंगे कि किस तरीके से आपको यहाँ पे data entry करनी होती है और कैसे असिस्टेंट देना होता है, ठीक है। तो इस तरीके का आपका यहाँ पे सिंपली काम रहने वाला है। मैक्सिमम जो काम है ना आपका यहाँ पे data entry का रहने वाला है, जिससे कि आपके जो बिल्स है ना वो जनरेट हो सके और इसमें कोई इशू है तो उनको आपको थोड़ा बहुत रिजॉल्व करना पड़ सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे मेन चीज देख लेते हैं क्वालिफिकेशन, मतलब कि क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट क्या होने वाले है इस जॉब के ऊपर अप्लाई करने के लिए। यहाँ पे बोला गया है हाई स्कूल डिप्लोमा, जैसे कि मैंने आपको ये बताया कि यहाँ पे आपको अगर आप 10th पास हो ना तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। आपने हाई स्कूल डिप्लोमा कोई अगर लिया हुआ है, मतलब कि 10th complete करने के बाद कोई डिप्लोमा किया हुआ है तो आप यहाँ पे एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। या फिर जनरल एजुकेशन डिग्री आपने कोई ली हुई है, मतलब कि आपके पास कोई डिग्री है जीईडी इलेक्ट्रिक में, तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। या फिर आपके पास 1 से 3 साल का एक्सपीरियंस है, अगर आपने सिंपली 10th पास किया है और आपके पास 1 से 3 साल का एक्सपीरियंस है यहाँ पे बिलिंग डिपार्टमेंट में काम करने का, तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। या फिर यहाँ पे बोला गया है आपने कोई भी ट्रेनिंग लिया हुआ है 6 महीने का, 1 साल का, तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। और यहाँ पे आपका कोई equivalent combination of education and experience अगर आपके पास है, मतलब कि आपने 12th पास किया हुआ है और आपके पास एक 6 महीने का एक्सपीरियंस है बिलिंग डिपार्टमेंट में काम करने का, तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए, ठीक है। तो आप अगर 12th पास हो तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए, और अगर आपके पास जनरल एजुकेशन का कोई डिग्री है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए विदाउट एनी एक्सपीरियंस, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, आपके पास कंप्यूटर का स्किल जो है ना यहाँ पे रिक्वायर्ड रहेगा, क्योंकि आपको जो काम करना है वो कंप्यूटर से करना है, आपको अपने मोबाइल फोन से यहाँ पे काम नहीं करना है, ठीक है। Knowledge and prior use of Microsoft application such as Excel, Word, Outlook और टीम। data entry का आपको यहाँ पे काम करना है, 10 कीपैड से कीबोर्ड टाइपिंग आपको यहाँ पे आनी चाहिए। सबसे मेन इंपॉर्टेंट काम तो आपको यहाँ पे टाइपिंग का ही रहने वाला है, ठीक है। पर्क्स एंड बेनिफिट्स में जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया, आपको सैलरी जो है ना अच्छी खासी मिलने वाली है, 25 से 30 हज़ार का यहाँ पे आपको बेस सैलरी मिलने वाली है। फ्लेक्सिबल वर्किंग एनवायरनमेंट जो है ना वो यहाँ पे रहने वाला है। 24 डेज ऑफ PTO आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं और 11 डेज आपको यहाँ पे हॉलीडेज जो है ना वो मिलने वाले हैं, ठीक है। इसके साथ साथ आपको यहाँ पे एडिशनल लीव्स जो है ना उसके बेनिफिट्स भी यहाँ पे मिलने वाले हैं, जैसे कि मैटरनिटी लीव्स रहेगा, पैटर्निटी लीव्स रहेगा, एडॉप्शन लीव्स रहेंगे, वेडिंग लीव्स रहेंगे, बेयरमेंट लीव्स यहाँ पे आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं, ठीक है। फैमिली हेल्थ इंश्योरेंस रहेगा, पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस जो है ना ये भी आपको यहाँ पे मिलने वाला है। Awarded as top work place, यहाँ पे 2022-23 में यहाँ पे जो वर्क प्लेस है इसके ऊपर एक इनको अवार्ड भी मिल चुका है और 5 डे वर्किंग यहाँ पे आपका रहने वाला है, ठीक है। तो जॉब के बेनिफिट्स, जॉब की क्वालिफिकेशन और यहाँ पे जॉब की डिटेल जो है ना ये सारी मैंने आपको यहाँ पे बता दी है। अब यहाँ पे दोस्तों अप्लाई करने के लिए कुछ और स्किल्स जो है ना यहाँ पे बताए गए हैं जिनको मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। देखिए दोस्तों, adaptability, attendance, dependability, initiative, oral communication अच्छा होना चाहिए, प्रोफेशनलिज्म होनी चाहिए, क्वालिटी आपकी अच्छी होनी चाहिए काम की, और क्वांटिटी मतलब कि जो भी आप काम करोगे तो आपका वो क्वांटिटी वाइज काम जो है ना वो होना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, इस जॉब के ऊपर किस तरीके से अप्लाई करना है वो एक बार देख लीजिए। देखिए यहाँ पे अप्लाई फॉर the job के ऊपर यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना होता है। अप्लाई फॉर the job में आपको यहाँ पे अपलोड रिज्यूम जो है ना वो कर देना है। यहाँ पे आपको कोई टेस्ट असेसमेंट का नहीं रहेगा, सिंपली आपका यहाँ पे इंटरव्यू जो है ना वो होने वाला है, ठीक है। First name, middle name, last name डाल दीजिए, जेंडर डाल दीजिए, ईमेल डाल दीजिए, उसके बाद अपना फोन नंबर यहाँ पे, अगर एक्सपीरियंस नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे 0 डाल सकते हो, ठीक है। करंट सैलरी आप यहाँ पे 0 डाल सकते हो अगर आप फ्रेशर हो तो, और ऑलरेडी आपके पास एक्सपीरियंस है, आपने कहीं पे जॉब किया है तो आप अपना सैलरी जो है ना वो यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, ठीक है। एक्सपेक्टेड सैलरी जो है ना आप यहाँ पे 25 से लेकर 30,000 यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, इतना ही यहाँ पे एक्सपेक्टेड है। और देखिए दोस्तों, करंट लोकेशन आप यहाँ पे डाल दीजिए, आपका जो करंट लोकेशन है वो। रेफरेंस नेम में डालने की कोई जरूरत नहीं है कुछ भी। नोटिस पीरियड आप यहाँ पे डाल सकते हो अगर आप कहीं पे ऑलरेडी काम कर रहे हो तो, ठीक है। एक्सपीरियंस डिटेल्स देखिए दोस्तों, अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है, उसका एक्सपीरियंस लेटर आपके पास है तो ऐड एक्सपीरियंस डिटेल में क्लिक करके आपको पूरा डिटेल जो है ना वो डाल देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा एंटर कर देना है और बाय अप्लाई के ऊपर क्लिक करके अप्लाई now के ऊपर क्लिक कर दीजिए। जिसके बाद देखिए दोस्तों, एक ही मिनट के अंदर आपको यहाँ पे रिप्लाई जो है ना कंपनी की तरफ से आ जाएगा। देखिए ये जॉब जो है ना अभी फिलहाल ओपन है तो आपको जल्दी से जल्दी अप्लाई भी कर देना है। अगर आप यहाँ पे वेट करते हो या फिर आप 15-20 दिन के बाद अप्लाई करने जाएंगे ना, तो शायद से आपको यहाँ पे रिवर्ट नहीं आएगा इस कंपनी की तरफ से, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी आपको यहाँ पे अप्लाई कर देना है अगर आप इस जॉब में इंटरेस्टेड हो तो ही, ठीक है। अब आपको इस जॉब की सारी डिटेल तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे दे दी है कि किस तरीके का ये जॉब रहने वाला है, सैलरी कितनी रहने वाली है, अप्लाई किस तरीके से करना है और आपका यहाँ पे इंटरव्यू जो है ना वो शेड्यूल होने वाला है, ठीक है। आपकी जॉब प्रोफाइल जो है ना वो मैच की जाएगी इस जॉब के प्रोफाइल के साथ। अगर उनको लगता है कि आप सही कैंडिडेट है इस जॉब के लिए तो आपका यहाँ पे इंटरव्यू जो है ना वो शेड्यूल होने वाला है और फिर अगर आप वो क्रैक कर लेते हो तो आपको यहाँ पे जॉब जो है ना वो डन हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों एक work from home job है, फ्रेशर्स के लिए एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। आपको अप्लाई करना है तो जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दीजिए और जिनको इंटरेस्ट नहीं है इस जॉब में तो कोई बात नहीं, आप मेरे बाकी के जो जॉब है ना उनको भी आप चेकआउट कर सकते हो, ठीक है।